हेलो न्यूज़ एटीन बिहार झारखंड पे आज दो चीज़ें हुई हैं। एक तो शिक्षा मंत्री का इंटरव्यू आया है और दूसरा STET को लेकर के एक डिबेट शो भी वहाँ पर चला है। तो इन दोनों ही चीज़ों से जो कुछ निकल के आया है उसको इस वीडियो में देखेंगे। और मैंने जैसा थंबनेल में लिखा है, एक पॉजिटिव हिंट है, वो पॉजिटिव हिंट मैंने क्यों लिखा है उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं शुरुआत में ही क्लियर कर दूं कि जो आज का इंटरव्यू था, अगर आप उसको ध्यान से एनालाइज करें तो वो वेल प्लान्ड इंटरव्यू था। अभी के टाइम पे छात्रों का जो असंतोष है, जो गुस्सा है, उसको कंट्रोल करने के लिए था। उसका एक रीज़न ये है कि एक जगह पर पूरा इंटरव्यू आप देखें, आप एक जगह पर रिपोर्टर जो हैं, जो इंटरव्यू ले रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि आप शिक्षा मंत्री को कह रहे हैं कि आप अपील कर दीजिए कि छात्रों का जो भ्रम है वो वो दूर हो जाए, इस तरह से करके कह रहे हैं। तो अपील करने का रिक्वेस्ट करना रिपोर्टर के द्वारा ये साफ दिखलाता है कि चीज़ें कहीं ना कहीं पहले से प्लान थी और जो अभी जो गुस्सा है कैंडिडेट्स में उसको बैलेंस करने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए भी काफ़ी हद तक ये सारी चीज़ें की गई। एनी how जिसलिए भी की गई हैं, जो ज़रूरी बातें उस इंटरव्यू में से निकल के आई हैं उस पर हम लोग बात करेंगे। हाँ, तो जो पॉजिटिव हिंट लिखा पहले उसको बात कर लेते हैं, बाकी फिर बा, बात की जो बातें हैं उसको आगे रखेंगे। तो शिक्षा मंत्री अगर आप पूरा इंटरव्यू देखें, एक जगह पर यह कह रहे हैं कि जो सृजित हुई पद हैं और जो खाली पड़ी हुई पद होंगी छठे फेज़ की बहाली के उपरांत, उन सभी को जोड़ करके सातवें फेज़ की बहाली निकाली जाएगी। इस बात पर गौर कीजिए। आप चाहें तो इंटरव्यू से इंटरव्यू का वीडियो दोबारा देखिए और इस चीज़ को आप वेरीफाई कर सकते हैं कि वो इस बात को बोल रहे हैं कि क्योंकि STET 2019 की जब नोटिफिकेशन आई थी, वो 2019 तक की ही जिस वक्त नोटिफिकेशन आया था उस वक्त तक की ही जो अवेलेबल पोस्ट थी उसके हिसाब से आया था, जो सृजित हुई पद थी उसके हिसाब से आया था। इस दरमियान में मतलब दो साल में, तब से नोटिफिकेशन से आज तक तकरीबन दो साल हो गया, जितनी जो और सीट बाद में कैबिनेट ने अप्रूव किया है उन सब के साथ शिक्षा मंत्री ये बात बोल रहे हैं साफ साफ कि बाद में सृजित हुई पदों और छठे फेज़ के खाली जो बच जाएंगी सीटें उनके साथ सातवें फेज़ की आएगी। तो कई सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनको फ़ायदा होने जा रहा है इस तरह के, अगर सच में इस बात को प्रैक्टिकल कर देते हैं तो जो बीच में अप्रूव हुई सीट उसको भी ले लेते हैं और बैकलॉग को भी ले लेते हैं। बैकलॉग वैकेंसी हर फेज़ में ऐड होती है, उस पर तो कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए। जो कैबिनेट से अप्रूव अप्रूव हुई जो वैकेंसी है उसका मैं श्योरिटी से नहीं कह सकता कि ये लोग क्या करेंगे, लेकिन बैकलॉग वैकेंसी हर फेज़ बाय फेज़ ऐड होती है, क्योंकि पाँचवें फेज़ की जो वैकेंसी थी जो बच गई थी कुछ सब्जेक्ट की, जैसे संगीत का बच गया था, जैसे कंप्यूटर की कुछ सीटें बच गई थी, तो वो छठे फेज़ में ऐड हुई थी। हालत ये कि छठे फेज़ में भी उन उनमें जगह खाली रह गई। उसका मैंने एक वीडियो ही बनाया था, आप इस चैनल में जाके देख लीजिए जो डॉक्यूमेंट के साथ। तो ये तमाम चीज़ें हैं। तो कई सब्जेक्ट को होने जा रहा है फ़ायदा, क्योंकि इस बीच में जो भी 2019 से 2021 के बीच में जो भी वैकेंसी क्रिएट की, जो कैबिनेट ने अप्रूव किया होगा वो भी जुड़ेगा शिक्षा मंत्री के बयान के हिसाब से, और जो बैकलॉग वैकेंसी रहेगी छठे फेज़ की वो तो खैर जुड़ती ही जुड़ती है, वो तो पक्का ही है। तो ये एक पॉजिटिव हिंट है। इवेंचुअली कोशिश किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटें हों ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को एडजस्ट किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को एकोमोडेट किया जाए। अभी जो कन्फ्यूज़न क्रिएट हुआ है या जो गड़बड़ी सरकार ने किया है लोगों को उम्मीद दिला करके और फिर उनकी उम्मीद को तोड़ना। अभी तो सोल्यूशन बस यही दिखता है कि जितने ज़्यादा हो सके लोगों को जॉब दिया जाए और जो लोग अगर थोड़े बहुत छूट भी जाएं उनके लिए भी सरकार कुछ अरेंज करे या एटलीस्ट कह दे कि हम इतने दिन में अगला फेज़ करेंगे या किसी तरह से भी उनको एडजस्ट करें, क्योंकि प्राइमरी में भी काफ़ी सीटें खाली रह जाएंगी जो अभी चौरानवे हज़ार की वैकेंसी है उससे। तो ये सरकार को खैर ये चीज़ें देखनी है, कुल मिला के वैकेंसी है, बस गवर्नमेंट का will power चाहिए। एनी how उन्होंने जो मुद्दे की बात कही वो यही है कि सृजित पद और खाली पड़े हुए जो पद होंगे छठे फेज़ की बहाली के उपरांत जो बचेंगे उनको लेकर के सातवें फेज़ में जाएंगे, तो ये एक पॉजिटिव सिग्नल है। और उसके अलावा उन्होंने एक बात और कहा है कि ये तो सातवें फेज़ की बात हो गई, इसके अलावा बाद में जो टाइम टाइम पर जो पद सृजित होते रहेंगे, जो नई नई वैकेंसी क्रिएट होती रहेगी, उसके लिए टाइम टाइम पर आठवां फेज़, नौवां फेज़, ये सब चलता रहेगा। पर वो सब बहुत दूर की बातें हैं, उतना पेशेंस किसी में नहीं आज के टाइम पे कोई कई साल तक इंतज़ार करे, और हर किसी के लिए पॉसिबल भी नहीं है कि वो कई साल तक इंतज़ार करे वैकेंसी की। पर ये वाली बात भी उन्होंने कहा है कि आगे चल के भी हम पद सृजित करेंगे और आगे चल के भी हम बहाली करते रहेंगे। एक यहाँ पर मुद्दा ये उठा कि जो जनरल वुमेन है उनका कट ऑफ जो है क्वालिफाइंग स्कोर मीन्स वो 45 किया जाए, 50 पे उनको किया गया, 45 परसेंट किया जाए। तो इस बात को लेकर के भी वहाँ पर बात हुई और इस बात को भी लेकर वो काफ़ी हद तक एग्री दिखे, बाकी वो फैसला करते हैं नहीं करते हैं, लेकिन इस बात को जब उठाया रिपोर्टर ने तो काफ़ी हद तक वो दिखे कि अगर पहले ऐसा होता रहा है तो आगे भी हम लोग ऐसा कर सकते हैं। अभी देखते हैं क्या होता है आगे चल करके, लेकिन काफ़ी हद तक एग्री दिख रहे थे। अब शिक्षा मंत्री ने एक और बात कहा है, पूरे इंटरव्यू को अगर आप देखें तो उन्होंने एक जगह पर यह भी कहा है कि 50 अभी कंडीशन ये है कि कैटेगरी में जिसने 45 परसेंट लाया और 50 परसेंट लाया जिसने जनरल में, वो सब के सब क्वालिफाई है। अब इस बात से मैं क्या कहना चाहता हूँ आप समझिए। शिक्षा मंत्री एक जगह पर यह कह रहे हैं कि 50 परसेंट से ऊपर जिसने भी लाया वो सब क्वालिफाई कर दिया गया, 45 परसेंट से ऊपर कैटेगरी में जिसने लाया वो सब के सब क्वालिफाई हैं। और एक और चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है कि इंटरव्यू में वो जो गलती हुई है उन लोग से उसमें कोई डाउट नहीं है, जो इन लोगों ने भ्रम क्रिएट किया, जो लोगों को बेवकूफ़ बनाया, लोगों की उम्मीदों को तोड़ा, वो तमाम चीज़ें हैं। लेकिन ये लोग अपनी कमी को छुपाने के लिए 2011 वाले STET को बार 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 जो है बीच में ला रहे हैं, जबकि सच्चाई ये है कि कोई भी 2011 का कैंडिडेट चाहे सड़क पे या डिजिटल तौर पे कहीं से कोई ऐसा कोई मैसिव कोई कैंपेन नहीं चल रहा है, कोई ऐसा 2011-12 कैंडिडेट जो है वो कहीं से कोई बड़ा चिंतित नहीं दिख रहा है, ऐसा कहीं से कोई बहुत बड़ी संख्या में जो कि उनको जॉब चाहिए, क्योंकि उनमें से बहुत बड़ी संख्या में ऐसे भी जो जिन्होंने 2019 भी दिया था STET का, लेकिन वो जानबूझ के हर बार 2011 वालों की बात शुरू कर देते हैं हर एक इंटरव्यू में, जबकि उसकी कोई ज़रूरत नहीं बनती है।
एनी how कुल मिला के यही सारी बातें थी। कुल मिला के ओवरऑल यही है कि अगर सीटें बढ़ती हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग एडजस्ट हो पाएंगे। बाकी ये सरकार को फैसला करना है कि सरकार कैसे करेगी। सरकार ने जो कुछ किया, जो भी गलतियां की, उसमें कोई डाउट नहीं है कि बहुत भारी मिस्टेक हुआ है। इतने सारे लोगों को उम्मीद दिला करके उम्मीद तोड़ देना और बाद में गोल गोल घुमाना। और अब अब तो जहाँ तक खबरें हैं, जो काफ़ी लोग समझ, जो भी लोग STET को लेकर एक्टिव हैं, वो सभी लोग इस बात को समझ रहे हैं कि मुमकिन है कि फिर से कोर्ट केस कोर्ट केस शुरू हो जाए। और एक बार कोर्ट केस वाला मामला शुरू हो जाता है, फिर महीनों की छुट्टी हो जाती है। तो कुल मिला के सरकार ने ये सारा जो नौटंकी किया, जो ड्रामा किया, पता नहीं प्लान था या अनप्लान्ड था, जिस तरह से भी हुआ हो, लेकिन इसमें नुकसान सिर्फ कैंडिडेट का हो रहा है और सरकारी महकमा जो है वो अपनी जिम्मेदारी को ठीक से निभाता हुआ नहीं दिख रहा है। यानी आओ देखते हैं आगे चले क्या होता है, लेकिन अभी के लिए बस यही इंटरव्यू था शिक्षा मंत्री का। उन्होंने ये जो सारी बातें बताई वैसा का वैसा ही मैंने आपको बोला, उन उसकी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को पिक करके मैंने अपनी मर्ज़ी से इसमें कुछ नहीं जोड़ा है। बाकी उम्मीद यही करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटें बढ़ें और ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को जॉब मिले, ताकि जो उन लोगों ने पहले कहा था कि कम लोग क्वालिफाई कर रहे हैं और सीट के बराबर भी क्वालिफाई नहीं कर रहे हैं, वो तमाम कैंडिडेट जो उम्मीद लगा के इतने टाइम से बैठे हैं उन तमाम लोगों को जॉब मिल सके। तो अभी के लिए बस इतना ही। आगे STET से जुड़ी हुई कोई भी खबर आती है, अपडेट आती है, जल्दी से जल्दी आपको अपडेट करेंगे। अभी के लिए इतना ही। Thank you. Hello, news eighteen Bihar Jharkhand पे आज दो चीज़ें हुई हैं। एक तो।